आज मैंने खीर बनाई, चलिए देखते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। तो यहाँ पर मैंने पौन लीटर दूध लिया था, यहाँ पर गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है। अब यहाँ पर मैंने आधी कटोरी से भी कम चावल धो लिए हैं। अब यहाँ पर आधे चावल डाल देंगे, आधे से भी ज़्यादा, और एक चम्मच चावल यहाँ पर रख दिए हैं। तो यहाँ पर चावल में हम काजू डालेंगे और ये जो चावल डाले ना, इसे पहले मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर ये जो पानी, एक्स्ट्रा पानी है ना, इसे ये वाला निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको जो चावल डाला है ना, इसको अच्छे से मिला लेंगे। और यहाँ पर ये काजू है ना, चावल में काजू डाले हैं दस बारह काजू, आप बादाम में डाल सकते हैं। इसमें डाल देंगे गरम दूध आधा चम्मच के करीब और यहाँ पर मिक्स कर देंगे। और यहाँ पर इसे पाँच मिनट तक बहुत अच्छे से भीगने देंगे। तो यहाँ पर भीगने के बाद में काजू भी बहुत अच्छे से फूल जाते हैं और चावल भी फूल जाते हैं। अब यहाँ पर मिक्सर पॉट में डाल देंगे और इसका महीन सा पेस्ट बना देंगे। तो यहाँ यहाँ पर मैंने काजू और चावल को बहुत अच्छे से पीस लिया है और यहाँ पर डाल दिया है। डालने के बाद में ऐसे लम्स बन जाते हैं, तो घबराने वाली कोई बात नहीं, क्योंकि जैसे जैसे दूध पकते जाता है ना, वैसे वैसे ही लम्स खुलते जाते हैं। तो यहाँ पर मिक्स कर देना है, लगातार इसे चलाते रहना है और ये वाला गोल वाला चम्मच लेना है इसे खीर बनाने के लिए, तो इसी में रखना है। तो यहाँ पर इलायची पाउडर डाल दिया है आधा चम्मच के करीब। यहाँ पर देखिए जैसा जैसा पक, दूध पकते गया है वैसे वैसे ये लम्स पूरे ख़त्म हो चुके हैं। तो घबराने वाली बिल्कुल बात नहीं है। तो यहाँ पर हमारी खीर यहाँ पर गाढ़ा होना शुरू हो चुकी है। अब इसे मिठास के लिए हम शक्कर लेंगे। तो यहाँ पर शक्कर को कैरामलाइज कर कर डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसे हम जला लेंगे, इसका कैरेमल बना लेंगे। तो यहाँ पर शक्कर में थोड़ा सा पानी डाल दिया है, एक कटोरी के करीब शक्कर ली है, क्योंकि ये जब शक्कर जलती है ना, कैरेमल बनती है ना, तो शक्कर का जब मिठास है ना कम हो जाता है। तो मैंने ज़्यादा ही ली है शक्कर। तो यहाँ पर देखिए धीरे धीरे शक्कर मेल्ट होना शुरू हो चुकी है और इसमें बबल्स आना शुरू हो चुके हैं। इस तरह से हम चलाते चलाते इसके कैरेमल बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए धीरे धीरे इसका कलर चेंज होना शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए इसका कलर यहाँ पर अच्छे से चेंज हो चुका है और शक्कर कैरेमलाइज में चेंज हो चुकी है। तो यहाँ पर देखिए इसका कलर थोड़ा सा और डार्क होने देंगे, एकदम डार्क नहीं होने देना है, नहीं तो जलने का स्वाद आता है। तो यहाँ पर धीरे धीरे हाँ इसका कलर चेंज भी हो चुका है। अब यहाँ पर गैस बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद में भी इसे ऐसे चलाते रहना है, नहीं तो इसका कलर डार्क हो जाएगा। तो यहाँ कैरेमल रेडी हो चुके हैं। चलिए दूध में डालते हैं। दूध में बहुत ही सावधानी से डालना है।
क्योंकि हम जब कैरेमल डालेंगे ना तो ये दूध बाहर आ सकता है, उबल सकता है, तो आप बहुत ही सावधानी से डालिएगा। तो यहाँ पर देखिए डालने के बाद में बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है और यहाँ पर गैस की फ्लेम मैंने धीमी रख दी है। तो यहाँ पर बीच बीच में चम्मच चलाते रहना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारी कैरेमलाइज खीर यहाँ पर रेडी हो चुकी है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट है। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब तक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है ये। तो यहाँ पर बहुत ही फटाफट से बन जाती है, ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। तो यहाँ पर मैंने मेवे डाल दी है, काजू बादाम किशमिश। आप अपने पसंद से कोई भी मेवे डाल सकते हैं, मनपसंद मेवे डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारी कैरमलाइज खीर यहाँ पर रेडी हो चुकी है, बहुत ही बढ़िया है और बहुत ही टेस्टी है। इसका जो स्वाद है ना, आप एक बार खाएंगे तो बार बार बनाकर खाएंगे। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।